पाकिस्तान की एक और नापाक चाल भारते शूर वीरों ने ऐसे कर दी नाकाम आस्मान से हमले की थी साज़िश जवानों ने हवा में किया निस्तनाबूद आतंकिस्तान की हर चाल को अब आप करीब से देखिए इमरान के दुस्साहस की कहानी को करीब से देखिए जीन के साय में पल रहे पाकिस्तानी नाक की कहानी को आप करीब से देखिए अब वीके नियूस घाटी की हर खबर सबसे पहले आपको देगा जरा इन तस्वीरों को आप ध्यान से देखिए ये पाकिस्तान का नया हत्यार है कभी कबूतर से आतंकियों को संदेश भेजने वाला पाकिस्तान अब ड्रोन का इस्तमाल कर रहा है ड्रोन के सहारे घाटी को देहलाने की कोशिश में लगा है जमुकश्मीर में आतंक के सपोलो को दूद पिलाने की कोशिश में लगा है यह तस्वीरे हैं जम्मो कश्मीर के कनाचो के लाखे की जहां जम्मो पुलिस ने पाकिस्तानी ड्रोन को मार गिराया साथ ही आतंकियों के मनसूबे को भी धूल चटा दी रिपोर्ट के मताबक इस ड्रोन के गिरने पर 5 किलो आईडी भी परामध हुई है जाहिर है कि ये आईडी घाटी को गहरा घाव देने वाले थे पर पुलिस ने आतंकियों के मनसूबों पर पानी फेर दिया और बता दिया कि घाटी में सेना के साथ साथ पुलिस भी चौकननी है बता दे कि सीमा पर बीते कई दिनों से लगातार ड्रोन देखे जाने की घवरे सामने आ रही थी खूफे आईजिंसियां पहले ही अंदेशा जता चुकी है कि आतंकी ड्रोन के जरीए किसी बड़ी साजिश को अंजाम देने की फिलाक में है वों इस सुरक्षा बल भी इस आस्मानी आफ़स से निपटने की तैयारी कर चुके है माना जा रहा है कि ये ड्रोन जिसे मार गिराया गया ये उसी का नतीजा है पुलिस ने बताया कि ड्रोन को भारती सीमा के 6-7 किलो मीटर अंदर मारा गया है पुलिस की सूजबूज के कारण ये ड्रोन मार गिराया गया पतादे की घाटी में आतंकियों की कमर तोड़ी जा रही है जिसे पाकिस्तान बॉखला उठाए और अब सीज फाइर की जगा नए नए हतकंडे अपना रहा है पर हमारी सेना और जमो कश्मीर पुलिस एक एक करके सारे सपोलों को ही नहीं बलकि उनको राजनेतिक सरक्षन दे इस ने उस ड्रोन को जो है गिराया और आपको मैं बता दूँ यह जो ड्रोन जो है पैकसान की तरफ से कम से कम हमारे अगरहम अकनूर सेक्टर के आठ किलोमीटर जो है यह पहुँच गया था और जमो कश्मीर पुलिस की बड़ी कामें भी मानी जाएगी कि इस ड्रोन को उन है जो जुमू में है उन वहां पर भी ड्रोन के द्रों जो हमला हुआ था और उसके साथ काफी जगों पर यह पहला ड्रोन नहीं इससे पहले भी काफी ड्रोन जो है बेजागी निवस के लिए मैं जुमू कश्मीर से रही स्वानी